Hello friends, welcome to Sonam fashion. Boat neck blouse design बनाएंगे। blouse के बैक पार्ट की लंबाई ली है चौदह इंच, शोल्डर साढ़े छः इंच, आर्म होल साढ़े छः इंच, सीना दस इंच एंड कमर के लिए साढ़े नौ इंच रखा है। blouse का साइज आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। गले की मार्किंग करेंगे तो बोट नेक के अकॉर्डिंग गले की चौड़ाई रखेंगे हम यहाँ पर तीन इंच। गले की लंबाई भी तीन इंच रखेंगे और इसे बोट नेक का शेप दे देंगे कुछ इस तरीके से। अब इसी के नीचे हम एक निशान लगाएंगे दो इंच पर। चौड़ाई रखेंगे यहाँ पर ढाई इंच। नीचे की तरफ निशान लगाएंगे हम यहाँ छः इंच पर और नीचे की तरफ से इसकी चौड़ाई रखेंगे तीन इंच। इसके बाद देखिए इसे हमें कुछ इस तरीके से शेप दे देना है। गले की मार्किंग हो चुकी है, इसी मार्किंग पर हम इसकी कटिंग कर लेंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से गले को कट कर लिया है, इसे साइड में करेंगे। इसके बाद हम मेन फैब्रिक लेंगे। मेन फैब्रिक के ऊपर हमें अस्तर को रखना है और इसे पिन लगाते हुए अच्छे से सिक्योर कर लेंगे। इसके बाद नीचे की तरफ जो हमने डिजाइन कट की है उसी के ऊपर हमें सिलाई लगानी है। जिस शेप में हमने गले को कट किया है सेम उसी शेप में हम हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए गले के किनारे सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद देखिए अंदर का जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे कट करके निकाल देंगे। और अब हम इसमें छोटे-छोटे से कट लगाएंगे। कट लगाते टाइम हमें याद रखना है कि सिलाई वाला धागा नहीं कटना चाहिए। इसके बाद देखिए हमें अस्तर को अंदर की तरफ पलट देना है, तो ये मेन फैब्रिक अब हमारा ऊपर की तरफ आ जाएगा। इसे अच्छे से सेट कर देंगे अस्तर को ताकि ये गले के बाहर ना दिखे। अब हम इसके ऊपर एक सिलाई और लगाएंगे फिनिशिंग के लिए। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से अस्तर को अंदर की तरफ दबाते हुए इसके ऊपर हमें फिनिशिंग की सिलाई लगा लेनी है। नीचे के साइड का गला बन के कंप्लीट हो चुका है। देखिए कुछ इस तरीके से इसे उल्टा करेंगे और इसके ऑलराउंडर स्टिचिंग कर लेंगे। तो यहाँ पर हम इसे चारों तरफ से अच्छे से कवर करते हुए अस्तर एंड मेन फैब्रिक को आसपास में जोड़ते हुए सिलाई लगा लेंगे।
सिलाई लगाने के बाद मेन फैब्रिक का जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा होगा उसे कट करके निकाल देंगे। ऊपर के साइड गले में भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे भी कट करके निकाल देंगे। इसे सीधा करके रखेंगे और ऊपर के साइड का गला रेडी करेंगे। उसके लिए मैंने यहाँ पर ये डेढ़ इंच चौड़ी और रेप की पट्टी ली है। पट्टी को डबल फोल्ड करते हुए हमें गले के किनारे सिलाई लगाना है। एक सिलाई लगाने के बाद पट्टी को अंदर की तरफ पलटते हुए एक सिलाई और लगाएंगे। सिलाई हम पट्टी के ऊपर लगाएंगे। इसके बाद देखिए हमें पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड कर देना है और इसके ऊपर हमें एक सिलाई और लगा लेनी है। तो यहाँ पर ये हमारा गला बन के कंप्लीट हो चुका है कुछ इस तरीके से। अब हम लगाएंगे इसमें नीचे की साइड कमर पट्टी। कमर पट्टी लगाने के लिए मैंने यहाँ पर ये दो इंच चौड़ी अस्तर की पट्टी ली है। पट्टी को डबल फोल्ड करते हुए नीचे के साइड से एक सिलाई लगाएंगे। एक सिलाई लगाने के बाद पट्टी को पलटते हुए दूसरी सिलाई हम पट्टी के ऊपर लगाएंगे। इसके बाद देखिए हमें पट्टी को अंदर की तरफ कुछ इस तरीके से पलट देना है और इसके ऊपर एक सिलाई लगा लेनी है। कमर पट्टी भी कंप्लीट हो चुकी है। अब हम शोल्डर के बिल्कुल सामने से पलटते हुए इसके ऊपर बैक टक्स की सिलाई लगा लेंगे। बैक टक्स की सिलाई हमें ऊपर की तरफ चार इंच पे लगानी है। सेम इसी तरीके से हमें दूसरी साइड भी बैक टक्स की सिलाई लगा लेनी है। ये कुछ इस तरीके से बन के रेडी हुआ है। अभी इसे हम साइड में करेंगे। इसके बाद मैंने यहाँ पर ये ढाई बाई ढाई इंच के चौकोर पीसेस में कटे हुए कपड़े के पीस लिए हैं। इन्हें पलटते हुए ट्रायंगल का शेप देंगे और इनके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। सेम इसी तरीके से सभी ट्रायंगल्स को रेडी कर लेना है और इन्हें अलग-अलग कट कर लेना है। इसके बाद देखिए मैंने यहाँ पर ये एक पेपर लिया हुआ है, इसकी चौड़ाई रखी है तीन इंच। लंबाई के लिए जो मेजरमेंट है उसके लिए देखिए आपको क्या करना है, blouse को रखना है, blouse के ऊपर पट्टी रखना है और जहाँ तक ये हमारा गला कटा है वहाँ तक हमें इसमें निशान लगा लेना है। देखिए कुछ इस तरीके से निशान लगा लेना है। अब इस पट्टी को हमें बीच में से फोल्ड करते हुए इसके ऊपर एक क्रीज बना लेनी है। इसे ओपन करेंगे और अब हम लेंगे ट्रायंगल्स। ट्रायंगल्स को देखिए हमने जहाँ पर निशान लगाया है गले में लगाने के लिए गला नापा था, वहीं से हम ट्रायंगल्स को कुछ इस तरीके से रखते हुए इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। ट्रायंगल्स की जो नोक है वो हमारे पेपर के ऊपर अंदर की तरफ होनी चाहिए। सेम तरीके से हमें दूसरी साइड से भी ट्रायंगल्स को रखना है और इसके ऊपर सिलाई लगाना है। ट्रायंगल्स की नोक हमारे एक दूसरे से मिलनी चाहिए कुछ इस तरीके से, और इसी तरीके से हम सभी ट्रायंगल्स को इसके ऊपर स्टिच कर लेंगे। जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा या पेपर रहेगा हमारा सिलाई के बाहर का उसे कट करके निकाल देंगे। इसके बाद देखिए मैंने ली है यहाँ पर ये दो इंच चौड़ी पट्टी। पट्टी को डबल फोल्ड करके इसके ऊपर रखेंगे और एक सिलाई लगाएंगे।
एक सिलाई लगाने के बाद देखिए हमें पट्टी को अंदर की तरफ पलटते हुए इसके ऊपर एक सिलाई और लगा लेनी है। ये हमारी हल्की सी पाइपिंग बन के आ जाएगी। पाइपिंग नहीं बोल सकते हैं, ये हमारी कुछ थोड़ी सी चौड़ी पट्टी रेडी हो जाएगी ट्रायंगल्स के कॉर्नर पे, यानी कि किनारे की साइड। ये देखिए कुछ इस तरीके से हमने थोड़ी सी चौड़ी पट्टी बना ली है। सेम इसी तरीके से हमें दूसरी साइड भी पट्टी को अटैच करते हुए इसके ऊपर एक सिलाई लगा लेनी है। अब यहाँ पर भी हम पट्टी को अंदर की तरफ पलटते हुए इसके ऊपर एक सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से इसे रेडी कर लिया है डिज़ाइन बनाने के लिए। इसके बाद मैंने यहाँ पर एक गोल्डन कलर के बीड्स लिए हैं और बीड्स को ये जो हमारे ट्रायंगल्स की नोक मिल रही है आपस में, यहाँ पर हम बीड्स को टक कर देंगे। बीड्स को हमें अच्छे से पाँच से छः बार धागा को नोट लगा देना है। इसके बाद इसे अच्छे से टक करेंगे ताकि ये बीड्स हमारा निकले ना डिजाइन से। यहाँ पर मैंने आपको एक बीड्स टक करके दिखाया है। सेम इसी तरीके से पूरे डिजाइन में हमें बीड्स को टक कर लेना है। इसके बाद हम लेंगे blouse और blouse में ये जो नीचे के साइड गला है जहाँ से हमने इस पट्टी को रख के नापा था, वहाँ पर इसे अंदर की तरफ रखेंगे, अच्छे से सिक्योर करेंगे और पिन से अटैच कर लेंगे। अब हम लगा लेंगे इस पट्टी में सिलाई। ये देखिए कुछ इस तरीके से हम इसमें के ऊपर पक्की सिलाई लगा लेंगे। सेम इसी तरीके से हम इसमें नीचे की तरफ से भी सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद उल्टा करेंगे और इसका जो भी एक्स्ट्रा पेपर है ये इसे कट करके निकाल लेंगे। मैंने यहाँ पर डिज़ाइन में लेस नहीं लगाई है, आप चाहें तो इसके ऊपर लेस भी अटैच कर सकते हैं। इसी के साथ blouse का डिज़ाइन बन के कंप्लीट हो चुका है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक तथा चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।